नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। 13 फरवरी 2023 को सोमवार है और सोमवार को कालाष्टमी है। कालाष्टमी भगवान भैरवनाथ के निमित्त होती है और भगवान भैरवनाथ जो हैं भगवान भोलेनाथ का ही स्वरूप है। कहते हैं कालाष्टमी अष्टमी के दिन ही भगवान भोलेनाथ ने भैरवनाथ के यानी कि उनके रुद्र रूप के रूप में जन्म लिया था। तो एक तरह से सोमवार भी है और कालाष्टमी यानी कि भगवान शिव के ही स्वरूप भगवान भैरव का उस दिन जयंती मनाई जाती है, जन्मदिन मनाया जाता है, यानी कि उनका उसी दिन से ही उनका उत्पत्ति बताई गई है। तो इस तरह से भगवान भैरव के दिन होने के कारण भोलेनाथ की पूजा बिल्कुल बनती है। जिस तरह से मैं अपने वीडियो में हमेशा बच्चों को बताती हूँ कि उनके विवाह में अगर रुकावटें हैं, देरी हैं, तो ऐसे कौन से छोटे छोटे आसान से उपाय करें, वो अभी आपकी घर की सामग्री से ही कि आपके तुरंत विवाह योग बन जाएं। देखिए, आपकी जन्म कुंडली में कौन से ग्रह दोष चल रहे हैं जिनके कारण आपके विवाह में देरी हो रही है, ये तो मुझे नहीं पता होता है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं कोई ग्रह दे रहा होता है आपको परेशानी, इसीलिए ही आपके विवाह में देरी होती है। कुछ क्रूर ग्रह ऐसे होते हैं जो आपके विवाह में देरी करवाते हैं और कुछ ग्रह जो गुरु और शुक्र जो होते हैं वो कमज़ोर होते हैं जब आपके विवाह में देरी होती है। तो भोलेनाथ जो हैं उनकी जो पूजा है, आराधना है, चाहे भैरवनाथ के रूप में चाहे शिव के रूप में, उनके रुद्र रूप रूप में, वो हर ग्रह के दोष को दूर करती है। आपके हर जो ग्रह दोष है वो शुभ में परिवर्तन होने लगता है और आपके जितने भी अशुभ ग्रह होते हैं वो शुभ होने लगते हैं। आपको उस दिन क्या करना चाहिए कि सोमवार के दिन, कालाष्टमी के दिन भोलेनाथ की आप पूजा वैसे भी करते हैं तो एक छोटा सा उपाय करें, बहुत आसान सा आपके घर की सामग्री से हो जाएगा ये उपाय। आपको उपाय बताना शुरू करूं उससे पहले एक छोटा सा निवेदन शुरू करती हूँ कि वीडियो आप अगर आप बहुत प्यार से देखते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका एक छोटा सा सब्सक्राइब हमारी हौसला अफजाई करता है। बहुत अच्छे से अच्छे उपाय आपको सर्च करके बताती हूँ, उससे मेरी इतनी हौसला अफजाई होती है। और इसके साथ ही आपका एक छोटा सा शेयर जो कि बिना खर्चे का है, वो जब किसी का भाग्य संवारता है तो आप भी उस पुण्य के फलदायी फल प्राप्त करते हैं, भागीदार होते हैं उसके। तो प्लीज़ आप ज़रूर शेयर करें। अब बताती हूँ आपको उपाय कि उपाय कैसे करना है। सुबह नहा धो के जैसे ही आप स्वच्छ वस्त्र पहन लेते हैं, सोमवार के दिन ज़्यादातर तो यही माना जाता है कि सफ़ेद वस्त्र पहनने चाहिए। आप जो भी वस्त्र पहन लेते हैं, इस उपाय को माँ कर ले या बच्चे खुद कर लें, यानी कि बेटे बेटियाँ भी कर सकते हैं और माँ भी कर सकती है। एक छोटा सा उपाय है जो बहुत ही असरदार है और बहुत ही दुर्लभ उपाय है, ऐसा चमत्कारी उपाय है। क्या करना है आपको, एक मिट्टी का दीपक लेना है और मिट्टी के दीपक में सुबह में इस उपाय को कर लें या शाम में कर लें, लेकिन सूर्यास्त के बाद ना करें, प्रदोष काल में हाँ आप कर सकते हैं इस उपाय को सोमवार के दिन। तो क्या करिएगा कि अष्टमी के दिन आप एक छोटा सा मिट्टी का दीपक लीजिए, उसमें आप डाल लीजिए सात कंकड़ी साबुत नमक की, साबुत नमक जो होता है उसकी सात कंकड़ी डाल लीजिए और साथ ही काली मिर्च उसमें रख लीजिए और एक छोटा सा लाल रुमाल लेके उस दीपक को उसमें बांध लीजिए। बांधने के बाद आपको उसके ऊपर सात कुमकुम की बिंदी लगा देनी है, उस रुमाल के ऊपर लगा दें। अगर आपके पास छोटा सा कोई कुल्हड़ हो, जैसे कि छोटा सा कुल्हड़ होता है जो महिलाएं करवा चौथ का व्रत रखती हैं वो मिट्टी का कुल्हड़ कई बार लेती हैं, अगर आपको ध्यान हो तो। तो वैसा अगर छोटा सा कुल्हड़ मिल जाए तो फिर बहुत अच्छी बात है। फिर आप उस कुल्हड़ में वो सात कंकड़ी नमक की डाल दीजिए और उसमें आप सात काली मिर्च डाल दीजिए। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर कहूँगी कि कुल्हड़ वो नया होना चाहिए, कोई पुराना कुल्हड़ मत ले लीजिएगा इस उपाय के लिए। उसके ऊपर एक छोटा सा लाल रुमाल जो मैंने आपको दीपक बांधने के लिए कहा है, उसको गले के ऊपर बांध दीजिए। उसके जो बिंदी आप, मैंने आपको दीपक के एवज में सात बिंदी कुमकुम की लगाने के लिए कहा है, वो सात बिंदी आप फिर कुल्हड़ के बाहर की तरफ में चारों तरफ में सात बिंदी लगा दीजिए। सात बिंदी लगा देने के बाद आपको भगवान भोलेनाथ का मंत्र जाप करना है एक, उसकी पांच माला जाप करें। ओम नमः शिवाय बहुत आसान मंत्र है, ओम गौरी पते नमः बहुत आसान मंत्र है, ओम शिवर प्रदाय नमः बहुत आसान मंत्र है। ऐसा कोई आसान मंत्र भोलेनाथ का आप जिसमें पार्वती माँ का भी नाम हो, वो मंत्र आप पांच माला जप कर लीजिए। पांच माला जप कर लेने के बाद उस कुल्हड़ को या उस दीपक को आप विनती prarthana करें अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए। इस उपाय को आप अपने पूजा घर में भी बैठ के कर सकते हैं और पूर्व दिशा या उत्तर दिशा की तरफ मुंह करके भी रख के खाली जगह हो तो वहाँ पर भी कर सकते हैं। इसमें ऐसा टोने टोटके जैसी कोई चीज़ नहीं है। आपकी खुद के ऊपर से नकारात्मकता दूर होगी, आपके घर की नकारात्मकता दूर होगी, आपके जितने ग्रह दोष होंगे वो दूर होंगे। सोमवार के दिन भगवान भैरवनाथ को याद करके, भोलेनाथ को याद करके अपनी मनोकामना पूर्ति की prarthana करें आप। आप जहाँ रिश्ता करना चाहते हैं आप वहाँ के लिए भी prarthana कर सकते हैं। आप कहीं प्रेम विवाह करना चाहते हैं तो वहाँ के लिए भी prarthana कर सकते हैं मनोकामना पूर्ति के लिए। आपके रिश्ते की कहीं बात चल रही है और वो आप चाहते हैं रिश्ता हो जाए और वो रिश्ता नहीं हो रहा और रिश्ता हो जाए, इसके लिए prarthana कर सकते हैं कि वो रिश्ता हर हालत में हो जाए। आप देखेंगे कि वही रिश्ता आपका होगा, वहीं जहां आपका मन चाहता है, जो आपका मनपसंद वर या वधू है, वहीं बात पक्की होगी। और ये सब करने के बाद आप उस कुल्हड़ या जो दीपक हो आपके पास, देखिए मैंने दो ऑप्शन दिए हैं आपको, एक आसान दीपक वाला जो आपके घर में ही होता है, एक कुल्हड़ वाला जो आपको कुल्हड़ की व्यवस्था करनी हो सकती है, या फिर आपके घर में कुल्हड़ अगर नया पड़ा हो तो आप कर सकते हैं इसको। इस उपाय को आप करने के बाद उस कुल्हड़ को या दीपक को उठा के आप किसी खाली सुनसान ऐसी जगह हो जहाँ पर इसको रखवा सकते हैं। और अगर आपको कोई खाली सुनसान जगह ना मिले तो आप चिंता ना करें, आप इसको पीपल के नीचे छोड़ के आ सकते हैं या बरगद के पेड़ के नीचे भी छोड़ के आ सकते हैं। बरगद के पेड़ में आप जानते हैं भोलेनाथ माँ पार्वती का वास होता है। बरगद के पेड़ की पूजा 108 परिक्रमा उसकी भी आप जानते हैं कि भोलेनाथ माँ पार्वती की पूजा ही होती है और आपकी शीघ्र मनोकामना पूर्ण होती है। इसलिए बरगद का पेड़ या पीपल के पेड़ के नीचे छुड़वाएं या खुली खुले में कोई सूनी जगह कहीं पड़ी हो, खाली जगह पड़ी हो, जहाँ किसी का पैर वगैरह ना लगता हो, तो वहाँ पर भी इसको छुड़वा सकते हैं। ये एक ही बार में कालाष्टमी के दिन इस उपाय को कर लें, आपकी तुरंत मनोकामना पूर्ण होगी। भोलेनाथ आपका हाथ पकड़कर या आपको एक सामने रास्ता दिखाकर, मार्ग दिखाकर रिश्ता करवाएंगे आपकी, वो भी वैसा जैसा आप चाहते हैं, जहाँ चाहते हैं वैसा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर लिखें। हर हर महादेव लिखने से ही आपकी मनोकामना पूर्ति के रास्ते सारे खुल जाते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।